स्वागत है गाइज आपका एक और नए video में। गाइज अगर आप respect short channel पे काम कर रहे हो, respect short channel नया नया बनाया है, चाहे पुराने क्रिएटर हो चाहे नए क्रिएटर हो, सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम आ रही है क्रिएटर्स का, आप लोग के इंस्टाग्राम पे बहुत सारे मैसेज आ रहे थे कि भाई सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम आ रही है वो monetization से रिलेटेड आ रही है कि जब चैनल को आप क्रिएट करते हो, क्राइटेरिया कंप्लीट कर लेते हो, जब रिव्यू के लिए भेजते हो तो वहाँ पे चैनल monetize तो हो जाता है, फिर कुछ दिन बाद रीयूज्ड कंटेंट आ जाता है। बहुत सारे क्रिएटर के साथ गाइस ये दिक्कत आ रही है कि उनका चैनल monetize ही नहीं हो पा रहा है। ठीक है, जब मैंने दो चार चैनल पे जाके देखा तो आप लोग बहुत ही बड़ी बड़ी गलतियां कर रहे हो जिसकी वजह से आपका चैनल कभी भी monetize नहीं होगा। अगर आप ऐसे वीडियोस को बनाओगे, ऐसे ही काम करते रहोगे तो आपका चैनल गाइस कभी भी monetize नहीं होगा। होप अगर monetize हो भी जाए, ठीक है, तो वो रीयूज्ड रीयूज्ड कंटेंट में चला जाएगा। तो आखिर आपको इसको कैसे सॉल्व करना है, मतलब इसको कैसे, ये जो प्रॉब्लम्स है इसको कैसे दूर करना है और आप लोगों को ऐसा क्या करना चाहिए जिसकी वजह से आपका चैनल ईजिली monetize हो जाए। देखिए, अगर आप जो क्राइटेरिया है, ठीक है, monetization जो क्राइटेरिया है यूट्यूब शॉर्ट्स के लिए, जो रिएक्शन शॉर्ट्स के लिए, उसको अगर आप फॉलो करते हो तो आपका ईजिली चैनल गाइज monetize हो जाएगा। ना ही रीयूज्ड कंटेंट आएगा और ना ही कॉपीराइट स्ट्राइक आएगा, ना कॉपीराइट आएगा। ठीक है, तो चलिए गाइस video को स्टार्ट करते हैं और पूरा अच्छे से समझते हैं कि आखिर रिएक्शन शॉर्ट video हो गया या respect short video हो गया, कैसे monetize करवाना है, ठीक है, और क्या क्या गलतियां आप लोगों को नहीं करनी है। तो video को चलिए स्टार्ट करते हैं। और गाइस कुछ भी डाउट होता है, कुछ पूछना है इस video से रिलेटेड या अदर video से रिलेटेड कुछ पूछना है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो। ये गाइस रही मेरी इंस्टाग्राम आईडी। ठीक है गाइस, video को ध्यान से देखना भाई, मेरे लास्ट तक देखना। अगर आप यूट्यूब शॉर्ट्स वीडियोस बना के चाहते हो पैसे कमाना तो इस video को लास्ट तक देखना। ऐसे बहुत सारे चैनल्स हैं गाइस यूट्यूब रिएक्शन शॉर्ट्स, समझ लो भीड़ लगी पड़ी है तो भीड़ में तो अपने लोगों को चलना नहीं है, ठीक है, अपने लोगों को अलग चलना है, समझ गए ना, अलग चलना है, अलग कुछ करना है, तभी आपका चैनल इजीली monetize होगा। चलिए गाइस video को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला पॉइंट हमारा ये हो गया कि आप लोग जो video रिएक्शन के लिए यूज करते हो, respect के लिए यूज करते हो, वो video डाउनलोड कहाँ से करते हो। सबसे मेन प्रॉब्लम तो ये होती है ना कि आप लोग डाउनलोड कहाँ से, क्योंकि कॉपीराइट का सीन यहीं से आता है। तो आपको डाउनलोड करना है गाइस। सबसे पहले आपको क्या करना होगा कि जैसे कि आपने सर्च कर दिया रिस, जो है respect शॉर्ट, यूट्यूब पे सर्च किया respect shorts, और फिर आप लोग क्या करते हो कि जो सारी वीडियो जो आती है ना, यहीं से वीडियोस को डाउनलोड करना शुरू कर देते हो। ठीक है, तो ये गलती आप लोगों को नहीं करनी है, यही गलती मेन गलती है। ये यहाँ से अगर आप डाउनलोड करते हो तो यहाँ से आपको यूट्यूब कॉपीराइट देगा, समझ गए ना, कॉपीराइट देगा। तो इसको मतलब इससे कॉपीराइट से बचने के लिए आपको क्या करना होगा कि क्रिएटिव कॉमन्स वाली जो video होती है गाइस, क्रिएटिव कॉमन्स वाली, उसको डाउनलोड करना होगा। क्यों गाइस? क्योंकि यूट्यूब खुद बोलता है कि आप अपने कंटेंट के लिए क्रिएटिव कॉमन्स वाली वीडियोस को यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। क्रिएटिव कॉमन्स वाली वीडियो यूज कर कैसे डाउनलोड करना है, आप यूट्यूब पे आएंगे और फिल्टर पे जाएंगे और नीचे आएंगे तो यहाँ आपको यहाँ पे मिलेगा क्रिएटिव कॉमन्स, इसको अप्लाई कर देंगे, ठीक है, आ जाएगा पूरा। तो आप लोग यहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। ये पहला पॉइंट हो गया, इससे आप कॉपीराइट से गाइस बच सकते हो। चलिए गाइस यहाँ पे आप बात करते हैं सेकंड पॉइंट की। सेकंड पॉइंट क्या होता है गाइस, जब भी आप वीडियो को एडिटिंग करते हो, ठीक है ना, जब भी आप लोग एडिटिंग करते होगे तो उसमें आपकी वॉइस आती नहीं है, आपकी वॉइस भी होना चाहिए, आपका फेस भी होना चाहिए। बहुत सारे क्रिएटर क्या करेंगे कि म्यूजिक बदल देंगे, ऐसे ही अपलोड कर देंगे, तो ये काम नहीं करना गाइज आप लोगों को। आप लोगों को क्या करना होगा कि एडिटिंग करते समय आपकी वॉइस, आपका फेस होना चाहिए, ठीक है। और जो वीडियो आप लोग एडिट करते हो उसकी थोड़ी बहुत कलर कॉम्बिनेशन, कलर ग्रेडिंग करना, ठीक है, कलर ग्रेडिंग करना मतलब ओरिजिनल कंटेंट होगा जो आपने डाउनलोड किया है, और जब आप एडिटिंग करेंगे तो एक और ओरिजिनल कंटेंट हो जाना चाहिए, सिमिलर नहीं होना चाहिए, ठीक है। थोड़ा सा इंप्रूव करो, क्रिएटिविटी करो उस वीडियो के अंदर, तभी यूट्यूब खुद कहता है कि आप जब तक आप किसी दूसरे का कंटेंट जैसे आपने ले लिया, जब तक आप क्रिएटिविटी नहीं करोगे उस वीडियो के अंदर तब तक बात नहीं बनेगी। तो क्रिएटिविटी जरूर करना, ठीक है, अपने एंड से कुछ करना, लाइक बोलना, उस वीडियो में आपका फेस होना चाहिए, म्यूजिक चेंज कर दो, ठीक है, कलर ग्रेडिंग अच्छे से कर दो। ये एडिटिंग का प्रोसेस हो गया। थर्ड पॉइंट क्या हो गया? थर्ड पॉइंट गाइस हमारा ये हो गया कि जब भी आप वीडियोस को अपलोड करते हो तो अपलोड ए शॉर्ट से नहीं करना है, अपलोड ए वीडियो से करना है, समझ गए ना, अपलोड ए वीडियो से, और अपलोड ए वीडियो से कर देना है। देन गाइज आपको सेम टाइटल नहीं रखना है। सेम टाइटल बहुत सारे क्रिएटर क्या करते हैं कि सेम टाइटल रख देंगे, एक ही वीडियो का सेम टाइटल उठा उठा के भर देंगे। जैसे कि आप लोग यहाँ पर साइड पे देखो, ध्यान से देखो, सेम टाइटल है, हर वीडियो का सेम टाइटल है, हर वीडियो का एक ही क्लिप बंदे ने यूज़ किया है। तो ऐसे में क्या होता है कि आपका जो चैनल है वो रीयूज्ड कंटेंट में चला जाएगा, समझ रहे हो ना। फिर आप लोग कहते हो कि भाई मैंने तो कोई गलती नहीं की तो यूट्यूब ने मेरा चैनल रीयूज्ड कंटेंट में भेज दिया। भाई गलती करते हो तभी भेजता है, अगर गलती नहीं करोगे तो नहीं भेजेगा। जो क्राइटेरिया है, आप मान लो सेम टाइटल, एक जगह सेम टाइटल, दूसरी जगह सेम टाइटल, तीसरी जगह सेम टाइटल, तो इसका मतलब क्या हुआ, रीयूज, मतलब बार बार उसको यूज़ कर रहे हो तो रीयूज्ड हो गया। तो इसीलिए रीयूज से बचने के लिए आपको सेम टाइटल नहीं रखना, सेम क्लिप नहीं रखना, अलग अलग वीडियोस के लिए अलग अलग आपको शूट करना होगा, ठीक है। ये सारे सिंपल सा फॉर्मूला है, मतलब फॉर्मूला बोल सकते हो, पॉइंट्स बोल सकते हो, रूल्स बोल सकते हो, ठीक है। यही सारे है, क्राइटेरिया को फॉलो करो, ठीक है, अपने वीडियो में इंप्लीमेंट करो, इजीली आपका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा, कभी भी रीयूज्ड कंटेंट नहीं आएगा, ठीक है। तो चलिए गाइस वीडियो को इतने रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कुछ भी डाउट है तो इंस्टा पे मैसेज जरूर करना, रिप्लाई जरूर मिलेगा, ठीक है। हो सकता है लेट में मिले लेकिन मिलेगा जरूर, ठीक है। चलिए गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ध्यान रखिए अपना। जय हिंद, जय भारत।